हेलो फ्रेंग्स वेल्कम बैक टो चैनल स्पार्कलिंग स्टास आज अपन ब्लैक फॉरेस्ट डीजर्ट बगना राहोत। तुमा लजर ने मीचे स्वीट खाऊं कंड्रा आलासे तहे नकी तुमचे सैठील से। खुब चान्द इस तहे डीजर्ट ब्लैक फॉरेस्ट जार केक सर्खवट तुमी नकी ट्राय करून बगां। बर्बॉन ची डहा बिस्किट घेतलेत्मी। येचे अपलेल पाउडर करून घेचे मिक्सर जार मदे। छोटे तुकडे करून मिक्सर जार मदे घेचेत। मिक्सर मदे फिराओ ताना 5 सेकंद फिरवाईचे बंध करायचे परत 5 सेकंद फिरवाईचे। आशा 2-3 केल ता छान पाउडर होईल। अपलेला घट्ट गोडा पन नकोए आणी खुप सुट्टी-शुट्टी ड्राय पाउडर आशी पन नकोए। इही पाउडर जर खुप सुट्टी-शुट्टी वाटली तर तुम्ही एक चमचा बटर कीमा तूप वितलवलेल घालू शकता याचा मदे। तुम्ही बगुशकता छान पाउडर जली अपली। गोडाई नाई है अणी खुप सुट्टी अशी पन नाई है। अपन डाग चोकलेट ग्रेट करून घ्यूए अथा ता। डाग चोकलेट फ्रीज मदे ठेवायाच है। साथ ते आठ तास, वाज़े ते व्यवस्ति तुम्ही ग्रेट करूँ शकता पिलाचा साहियाने कि वाँ जोटी जर किसनी असिल घरात तुम चकड़े तर तेचा साहियाने। डाग चोकलेट ग्रेट करून जाले, आथा पाणे क्रीम बनून घ्यूए तेचा साथी। एक भांड गरम कराये ठेवले, तेचात मी एक बाउल दूद घालती है। तेचात दूदह मदलस मी दोन तीन समचे दूद ठेवनारे अपलेल एक पेस्ट बनून घेचे। दूदहला थोड़ा थिकने सेना साथी। दूद थोड़ा सा गरम जाले, आचात पाउबाउल साखर घालाईचे। आणे ताला छान उकली यह उद्याईचे। दूद उकली परियंत मी पेस्ट बनून घेनारे। एक बाउल मदे मी एक चमचा कॉनफलोर घेतले। तचा तच मी दोन चमची मिल्क पाउडर घालनारे। आणे अपले ठेवलेले जे दूद होता। ते घालून छान स्मूध आशी पेस्ट बनून घेनारे यहाची। मिल्क पाउडर आवेजी तुम्ही कस्टर पाउडर चापन वापर करू शकता। यहचे गाठी बिल्कुल जाला नाई पाई जेले। छान स्मूध पेस्ट कराईची। दुदहला छान उकली आले। अता यहचा मदे आपन तैयर केलेली पेस्ट घालूया थ। एका चमचानी दुद धौळत रहाचे एक सार्ख आणी एका हातानी पेस्ट घालाईची। मंजे गाठी होडा न नाई थ। पेस्ट घालून जाल्या नंतर ही दुद एक सार्ख धौळत रहाचे। काण कॉन फ्लोर हैते तलाला जाउन बसेल आणी गाठी होतेल। क्रीम एक सार्ख धौळत रहाचे मंजे लोकर थंड होई तुम्हाला हावासेल तरह आवेला तुम्ही इथे आथा वाइट चौकलेट आइड करूशकता मंजे आणी थोड़ी शी रीच टेस्ट हेल। माचा कड़ एविलेबल नाई है पन मी गालत नाई है। क्रीम थंड करून मी एका बाउल मदे काडली है। तैचा तमी 2-3 ड्रॉप वैनिल इसेंस घालती है। इसेंस घालना ओप्षनल आहे। तुम्हाल आवडत असेल तर घाला नाई घातलत तरी चालेल। अपला क्रीम बिस्किटची पाउडर आणी ग्रेटेड चोकलेट सगत तयार है अता पन अरेंज करूया थे। मा चकड़े काचेचे जा रहेत मी ते घितलेत। तुम्हाल चकड़े ग्लास अस्तिल बाउल अस्तिल ते तुम्ही घ्या। पहला मी बिस्किटचा पाउडर चा लेयर देती है। वैवसीत प्रेस करून भराईचे पाउडर। तुम्हाल हवासेल तुम्ही एकचमचा तूपया चा ते आड़ करू शक्ता मी मगाशी सांगितले प्रामाणे। मझे छान बाउडनिंग पन यहील। अपली बिस्किट पाउडर ची लेयर लाउण तयार है अता पन क्रीम घालुया देजा वरती। क्रीम ची लेयर सगिकड़े व्यवस्तित एक सार्की पसरों गहीची है अणि परत बिस्किट चा पाउडर ची लेयर लावाईची है तीपन व्यवस्तित प्रेस करून एक सार्की सगिकड़े लाउँची है अता परत येचा वरती आपन क्रीम ची लेयर लाउँची है एक सार्की सगिकड़े पसरों प्रेस करून गहाँची है अता येचा वरती आपन ग्रेटेड चोकलेट टाकना रोथ थोड़े सा गार्निशिंग साथी आणि एक चेरी ठेवना रोथ आरधी कट करून तुम्ही अपला एक जार तायारे अता पन दुसरा अरेंज करूयाद पहले प्रमानेस परत प्रोसेस रिपीट कराईची है बिस्किटची पाउडर विवस्तित प्रेस करून लावाईची है अनि तया चा वरती क्रीम ची लेयर दैची है पुणा एक वरती बिस्किटची लेयर दैची है अता रिवस्तित प्रेस करून दैची है मैंज बैंडिंग छान यही अता यह चा वरती परत क्रीम ची लेयर दैची है अनि थोड़े सा चोकलेट टाकाईची ग्रेटेड अनि कटके लेली चेरी ठेवाईची है अपले दोनी जार मस्त तैयारेत लेयर अस पन खूप छान दिस्तायत आता है अपन फ्रीज मदे सेट करने साथी दोन ते तीन तास फ्रीज मदे ठेवा इवा एक ते देड तास फ्रीजर मदे ठेवा मस्त सेट जालेत अपले जार खायलाई दितके च्छान लागतात अणे दिसायलाई कूप सुन्दर दिस्तात कशिवाटली तुमाला आची रेसिपी आवडली असेल तर चानलला सब्सक्राइब करा वीडियोला लाइक, शेर, कमेंट करा पुना भिट्वयाथ अशाच चान शार रेसिपी सोबत तो परें तबी सेफ कीप स्पार्कलिंग